असलाम आलेकुम वर रहमतुल्लाह वर बरकाता हूँ मेरा नाम मनोच कुमार गवड है मैं यूपी इस्ट कानपूर कर रहने वाला हूँ मैं अभी जस्ट मुंबई में नया हूँ मुझे यहाँ पर कोई नहीं जानता कुछ दिनी भाई है जो मुझे जानते हैं यहाँ पर सबसे पहले मैं आपका शुक्रियादाद करना चाहता हूँ इस मंच के थुरू जो हमारे डॉक्टर जाकिर भाई ने यहाँ के थुरू इतने सारे लोगों के बीच में मुझे यह मौका दिया कि मुझे आ करके अपनी किसी बात को कहने का मौका मिले मैं एक ऐसी फैंबली से बिलॉंग करता हूँ जो की इतनी सेपरेट फैंबली है जो की मुसल्मान का नाम नहीं सुनना चाहती है इविन मेरे घर में मुझे पीस चैनल को देखने और सुनने की पर्मीशन नहीं है फिर भी अल्ला तबार को ताला का है करम है उनका कि मैं अपनी फैंबली का सबसे बड़ा बेटा हूँ और मुझको अल्ला तबार को ताला ने चुना और जरिया बना पीस चैनल जिस पे मैं डॉक्टर जाकिर नायक और डॉक्टर इसरार हमत शेक सना उल्ला जिनकी तकरीरे सुनता था जिनसे मेरे सारी मिसकंशेप्शन दूर हुए और यूपीस्ट का रहने वाला हूँ मेरी उम्र 25 साल है मैं मुंबई में पहली बार आया हूँ यहाँ पे किसी को नहीं जानता था और अल्ला तबर को ताला से यही दूआ करता था कि अल्ला ताला जब आपने मेरे को यहाँ तक पहुचाया है कि इसलाम को सही और गलत का जो मेरा कन्फ्यूजन था वो सारा दूर हो चुका तो अब मुझे ऐसी जगे पहुचाये जहाँ पे मैं इसलाम को पूरी तरह से फॉलो कर सको चुकि मेरी फैंबली में पूरे के पूरे फैंबली के मेंबर्स अगेंस कोई भी बंदा मेरी बात सुनने के लिए तयार नहीं मैं अपने घर में इस तरह से रहता था कि जैसे एक लेंडलॉड के यां कोई एक किरायदार रहता है बिल्कुल इस तरीके से बिल्कुल नेगलेट करके वो लोग मुझे रखते थे मैं ये मैसेज उन अपने घरवालों को भी ये कोई टेरिजिस्म नहीं है ये कोई ऐसा काम नहीं करता है जिससे किसी को नुक्सान पहुच्ता हो एक ऐसी फैमली का बंदा जो कि मुसल्मान के लिए इतनी गलत फहमी रखता हो उसी घर का सबसे बड़ा बच्चा बाहर निकल करके इस बात को बताने के लिए तयार है कि वो उनका दिमाग है इसलाम की तरफ नहीं मिला है तो मैं इस बात को कहना चाहता था इस बात को बताना चाहता था मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे मुझे मौका मिलेगा कि मैं डिरेक्ली डॉक्टर जाकिर साब के सामने आके उनका शुक्रियता कर पाऊंग तो मुझे ऐसा कुछ सोचता ही नहीं लगता था कि मुझे कुछ और भी करना चाहिए लेकिन जब इस चैनल को देखा तो वाकई में मुझे पता चला कि मैं जहां पर हूँ ना वो कुछ भी नहीं है असल जिंदगी तो मौत के बाद है चुकि मेरी जिंदगी जो है ना वो सिर नातस से प्रतिमास्ती फिर भी हम प्रतिमा को मानते मूर्ती को मानते देवी देवताओं को मानते हमारा वेध हमें बताता है एककम ब्रह्मम दुत्यों नास्ती यानि कि भगवान एक है दूसरा नहीं यह नहीं है ही नहीं उसके बाद भी हम 36 करोड देवताओं को मानते तो राम, भगवान राम यहीं पैदा हुए, भगवान श्रीकर्ष्ट यहीं पैदा हुए और उनके पैदा होने के बाद भी उन्होंने हमारे लिए कोई भी चीज रिटन करके नहीं दिया आप लोगों से गुजारिश करना चाहूंगा, एक चोटी सी बाद जो मेरे दिल में है, सारे भाईयों से गुजारिश है कि उसको एक बार सुने जरूर क्योंकि हमारे भगवान जब हमारी इस दुनिया में आए, तो उन्होंने हमारे लिए कोई भी चीज रिटन में नहीं शोड़ी, उनके जाने के बाद तुलसी दास ने लिखी, उनके जाने के बाद गोस्वामी जी ने लिखी, तो भगवान बेतर लिख सकते थे, या ये उन को आए, ठीक है, और श्री लंका, जहां पे भगवान श्री राम ने जा करके रावन का वद किया था, जिससे दसहरा मनाते हम, उनके क्रियेशन के बाद उनके, जब उन्होंने बुराई पे अच्छाई की जीत पा ली थी, तो जीत पा ली थी, उसके बाद यान की भगवान जिन्होंने पूरी दुनिया को बनाया, हम ऐसा सोचते हैं, हिंदुजम ऐसा सोचता है, जब उन्होंने किसी स्पेसिफिक कंट्री पे जा करके, वहां पे बुराई की हार करके अच्छाई की जीत कर ली, तो आज तक वो भगवान को पूजने वाले उस देश में हिंदुज क्यों नहीं है, तो यह सारी चीजे, यह इसलाम जो हमें सिखाता है, इसलाम का जो मैसेज है, वो सारी चीजे हमें यह सिखाती है कि हम मिसकंसेप्शन पे ना जाए, हम देखा देखी पे ना जाए, अगर कोई मुसल्मान गलत करता तो हम यह नहीं सोचे कि वो इसलाम है, वो खुशी आप सारे भाईयों से बाढ़ते हुए, सारी बहनों से बाढ़ते हुए, सारी माओं से बाढ़ते हुए, आप सभी के सामने ये करार करता हूँ, कि अल्ला के सिवा कोई माबूद नहीं है, ये मेरी फैमली वाले, या मेरे यूपी वाले, या जितने भी लोग देख र चुके मैं शुक्र गुजार हूँ आपका कि अपने पीश टीवी का मेसेज एक नच्छल में दिया और अलम्द जो भी आपने कहा माशाओला और जो आपने याद के हवाले के साथ दुश्लो का माशाओला आपने कहा कि आप एक खुदा में मानते हैं जिसके कोई माबूद नह है कोई शक नहीं आप इस्लाम कभूल माशाओला कोई कोई जबरदस्ति कर रहा है कोई जबरदस्ति नहीं53 नहीं है विडाओ अनी प्रिश ब्रेश konsteren और में तो शालत के कंडिशन भी रत लिए पीश टीवी से माशाओला है इंशालाम्य अर्भी तीन करूंगा और में चा माशाला आपको अर्भी भी एकदम माशाला अच्छी है मैं गवाही देता हूँ कि अल्लह के इलावा कोई माबूद नहीं और मुहम्मद असके बंदे और पेगंबर है माशाला मेरे साब से अब दिल से पहले से ही मुसलमान थे अभी लोगों के सामने जाहिर किया और आप जो कहना चाहते थे यूपी में कई लोग आपको जानते ये लाइफ टेली कास्ट है पूरे दुनिया में और हमारी वियोशिप तकरीबन 10 क्रोर है 100 मिलियन इट इस लाज़ेस्ट वाष्ट प्यूरिच्छल चैनल इस चैनल इन दो वर्ल अलबんです के साव से सबसे ज्यादा देखे जाने वाला मझहबी चैनल कृिशियन चैनल से भी ज़्यादा और दिगर इस्लामी चैनल से भी ज़्यादा पीश टीवे अलब सियदेः और इस देश में भी क्ड़ों लोग देखते हैं और जाहर है कि कई यूपी वाले भी देखते होंगे आपने शादा सिर्फ यहां लाखों लोग के सामने नहीं दिया आज का मजमा माशाला अल्ला जानता कि इतने लोग ली की लाखों की ताजात है एक सहलाब है इनके इलावा कुड़ों लोग पीछ टीवी पे देखते उनने भी आपकी शादत को सुना आपके शॉर्ट मेसेज को सुना मैं इसके लिए शुक्र गुजारूं अल्ला सुभाना हुटा से दुआ करता हूँ कि आपको इस दुनिया में बहतरी जिन्दगी दे लेकिन आखरत में और बहतरी जिन्दगी दे और आप जानते है कि आपने इस दुनिया के एश्यो आराम को ठुकराया क्योंकि आप जानते है कि आखरत की जिन्दगी इस दुनिया से बहतर है फिर भी अल्ला ताला फर्माते है कि दूआ करो के इस जिंदगी में भी सुरे बकरा सुरा नमबर दौ आयत नमबर दौसो एक में मैं धुआ करता Allah तौसे के आपको इस जिंदगी और आखरríaत में भी सबसे बेतनी जिनदगी दे और आपको जहनम से बचाए और आपको जन्नत में आमीन मेरे कुछ दोस्ट से कुछ भाई है जो मेरा नाम मुस्तफा के लिए बोल सकते तो ये नाम कंटिन्यू कर सकते मुस्तफा माशाला बहुत अच्छा नाम है बिल्कुल अच्छा नाम है मुस्तफा माशाला बहुत अच्छा नाम है और आप अपने आपको मुस्तफा बु ज़रूर आप लागर स्टेज पे आसे क्टे मैं प्रतन के में शाला है माइक नमबर पाइ